NCP के पदाधिकारी ने की पुलिस की पिटाई, पुलिस ने पांच आरोपियों को किया गिरफ्तार।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने पुलिसकर्मी के साथ मारपीट की है। इस घटना से हड़कंप मच गया है और चारों तरफ राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के पदाधिकारी की इस हरकत की निंदा हो रही है। इस मामले में Mumbra police ने आठ आरोपियों में से पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया है। जानकारी के मुताबिक दीवा टर्निंग पॉइंट पर ट्रैफिक जाम थी और इसी दौरान एक व्यक्ति ट्रैफिक जाम की समस्या हटाने में सहयोग कर रहा था, मगर तभी एक कार चालक बीच से कार निकालने की कोशिश करने लगा। जब कार चालक को रोका गया तो कहा सुनी हुई और विवाद बढ़ गया। ये मामला इतना बढ़ा कि दीवा चौकी तक पहुंच गया। दीवा चौकी में तैनात पुलिस उपनिरीक्षक सचिन सरडे इस मामले में कानूनी कार्रवाई कर ही रहे थे कि तभी NCP के ठाणे शहर सचिव मनोज कोकने 10 से 15 कार्यकर्ताओं के साथ दीवा चौकी पहुंचकर हंगामा शुरू कर दिया। मनोज कोकने का कहना था कि कार चालक से मारपीट करने वाले सभी आरोपियों को तुरंत गिरफ्तार किया जाए और नारेबाजी करते हुए रास्ता रोक दिया और हंगामा शुरू कर दिया। इंस्पेक्टर सचिन सरडे ने जब समझाने की कोशिश की तो छतरी से हाथ और सिर पर मार दिया। सूचना मिलते ही मौके पर दल बल के साथ Mumbra police भी पहुंच गई और मौके पर घायल अवस्था में सचिन सरडे को उपचार के लिए कलवा के छत्रपति शिवाजी महाराज अस्पताल भेजा गया। मौके पर पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। मुख्य आरोपी का नाम मनोज कोकने बयालीस वर्ष हैं और इसी तरह से विषय विठल वाघ अट्ठाईस वर्षीय, सूर्यकांत आत्माराम कदम सैंतालीस वर्षीय, हिमांशु सूर्यकांत कदम बीस वर्षीय, राहुल चंद्रकांत शिंदे बीस वर्ष को गिरफ्तार किया गया। जबकि तीन आरोपी इसमें महिलाएं हैं जिनके नाम है भारती कोकने, सारिका झरेकर, किरण ताटे। ये सभी दीवा के रहने वाले हैं। पुलिस ने भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ तिरपन, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ इकतालीस, दो सौ उनहत्तर, एक सौ अट्ठासी, एक सौ नौ, चौंतीस समेत राष्ट्रीय व्यवस्थापन कायदा 2005 की धारा इक्यावन बा और महाराष्ट्र कोविड नाइन्टीन उपाय योजना 2020 के नियम के तहत पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया और कोर्ट ने इन्हें 24 अगस्त तक पुलिस हिरासत में भेज दिया है। इस पूरे मामले की जांच सहायक पुलिस निरीक्षक शाहजी शेलके कर रहे हैं। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.